आज देखिए तो भारत की GDP का हिस्सा 18% हिस्सा ये तीनों सेक्टर मिलकर बनते हैं। 18% GDP, शायद किसी एक सेक्टर का इतना GDP नहीं इतना कृषि का है। स्टील का देख लीजिए, विद्युत उत्पादन का देख लीजिए, खदानों का देख लीजिए, मैन्युफैक्चरिंग का देख लीजिए, सर्विस का देख लीजिए, इसका भी इतना बड़ा हिस्सा नहीं है जिसका जितना हिस्सा कृषि, पशुपालन और मत्स्य पालन का है। तो एक प्रकार से कृषि, पशुपालन और मत्स्य पालन ये देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है और इस रीढ़ की हड्डी को मजबूत करना ये देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करना है। और मैं इसके साथ एक और चीज भी जोड़ना चाहता हूं। GDP बनाना किसी भी देश के लिए बहुत जरूरी होता है, बढ़नी ही चाहिए, मगर आप मैन्युफैक्चरिंग के माध्यम से GDP बढ़ाते हो तो GDP के आंकड़े बढ़ते हैं, रोजगारी के आंकड़े इतने नहीं बढ़ते हैं। अगर आप कृषि, पशुपालन और मत्स्य पालन क्षेत्र को और कोऑपरेटिव के माध्यम से मजबूत करते हो तो GDP तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, साथ में रोजगारी भी बढ़ेगी। ये बहुत बड़ी बात हमारे जैसे 140 करोड़ की आबादी वाले देश के लिए है। आज लगभग 65% लोग कृषि और इसके संलग्न सेवाओं पर निर्भर हैं। लगभग 55% कार्यबल कृषि और संबद्ध क्षेत्रों में लगा है और परोक्ष रूप से देखें तो 65% लोग और 55% कार्यबल के आधार पर जो बाकी सारी सेवाएं गांव में होती है वो भी एक प्रकार से कृषि पर ही निर्भर है। आज देश में 86% किसान छोटे और सीमांत किसान हैं जिनके पास एक हेक्टेयर से कम जोत है। एक हेक्टेयर से कम जोत इतनी बड़ी संख्या में हो, ऐसा विश्व में कोई देश नहीं है। केवल और केवल हमारा देश भारत देश है जिन्होंने छोटे किसानों को मजदूर नहीं बनने दिया, उसको अपनी भूमि का मालिक बनाकर रखा। परंतु कृषि तो, कृषि को आधुनिक करना पड़ेगा, उसको अपनी कृषि उपज के अच्छे भाव मिलने पड़ेंगे, उसकी कृषि को फायदेमंद बनाना पड़ेगा और ये सब करना है तो हमें परंपरागत तरीकों से बाहर निकलकर आज के समय अनुकूल तरीकों को अपनाना होगा। और ये पैक्स एफपीओ ये इसी का एक नई शुरुआत है। पैक्स एफपीओ, एफपीओ के माध्यम से ये होगा कि आज सबसे ज्यादा इनपुट हम कृषि और पशुपालन, मत्स्य पालन पर लगा रहे हैं, मगर ना इसका चर्चा है ना इस व्यवसाय के साथ जुड़े हुए लोग समृद्ध हैं। जो पैंसठ प्रतिशत लोग देश की GDP में साढ़े सत्रह प्रतिशत का योगदान करते हैं, वो अपना जीवन यापन ढंग से नहीं कर सकते। हमारी जिम्मेदारी है, सरकारों की जिम्मेदारी है, कोऑपरेटिव सेक्टर की इन टोटो जिम्मेदारी है कि कृषि के साथ जुड़े हुए सभी लोगों का जीवन इतना ही सुंदर हो जितना सर्विस के साथ जुड़े हुए लोगों।